हम देखने जा रहे हैं क्वेस्टन नूमर सेकेंड का सेकेंड पार्ट हम यह देखेंगे इसमें कि किसी डाइपूल के कारण किसी एक्विटोरियल पॉइंट पे एलेक्टिक फिल्ड की वैलू कितनी होती है देखेंगे यह हमने एक डाइपूल अपना रखा इस डाइपूल के कारण हम देखेंगे इस वाले पॉइंट पे इलेक्टिक फिल्ड के वैलू कितनी होगी ठीक है चलिए देखते हैं अगर यह पॉजिटिव चार्ज है तो पॉजिटिव के चार्ज के कारण इस पॉइंट पर जो इलेक्टिक फिल्ड की डाइरेक्शन होगी वो आउटवर्ड होगी लेकिन इस चार्ज के कारण जो इलेक्टिक फिल्ड की डाइरेक्शन होगी वो towards itself होगा ये, ठीक है हम ये माल लेते हैं कि दोनों के बीच का जो एंगल है वो थीटा है, ये थीटा ये हमने रख लिया तो देखिए, अगर हम बात करें कि ये फिर हमारा एंगल कितना होगा दोनों के बीच में तो आपने ये पढ़ा होगा कि जो exterior angle होता है वो interior angle के sum के बराबर होता है means ये हो जायगा आपका 2 थीटा ठीक है? तो हम बोलेंगे कि ये वाला जो electric field था, वो था electric field at point P due to B, ये होगा तो हम थोड़ा इसको देख लेते हैं कि आगे क्या होगा तो देखिए अगर हम इसके और electric field का resultant होगा या net होगा ये इधर को होगा तो ये होगा हमारा E net या जाएगा अब देखिए इसके बाद ये हम देखेंगे हमने ये देखा था कि electric field होता है KQ by R square ये होता है ये distance होती है उस point तक की जहां से, जिस point पे हम निकालते हैं अब देखिए जो हमने ये perpendicular लिया था इस dipole से, ये distance हम ले लेते हैं R, ठीक है तो ये वाले distance क्या होगी ये होगी R square plus D square root में, ये होगा अगर हम इस वाले distance की बात करें तो ये भी distance उतना ही होगा ठीक है तो थोड़ा देखते हैं कि electric field at P due to Q यानि A इसके कारण जो इस पे electric field है उसका magnitude कितना है तो E, P, A बराबर आ जाएगा KQ by distance R square plus D square root का whole square ये होगा, इसको हम माल लेते हैं इसी तरीके से अगर बात करें कि electric field at P due to minus Q अगर इसके कारण हम electric field देखते हैं तो देखिए इसके कारण electric field मिलेगा E at point P due to B बराबर KQ by root में R square plus D square का whole square ये हमारा second equation होगा अगर हम यहाँ पर बात करें तो दोनों का magnitude देखिए सेम है ये भी KQ upon root में R square plus D square का whole square है ये भी KQ upon R square root में R square plus D square का whole square है तो हम यहाँ पर बोल सकते हैं कि E P A बराबर E P B अगर दोनों का हम माड ले लें तो इनके magnitude की बात रहे हैं दोनों का magnitude क्या होगा सेम और इसको हम ले ले लेते हैं E के बराबर देखिए इसके बाद हम क्या करते हैं कि जो हमारा E net निकलता है ये हम कुछ इस तरीके से निकालते हैं कि E net बराबर यहाँ पर होगा जब ये किसी angle मतलब दोनों इलेक्टिक फिल्ड के बीच में अगर कोई angle होता है तो इसको निकालने का तरीका ये होता है कि root में E P A का square plus E P B का square plus 2 E P A into E P B into cos theta ये होगा अब अगर हमने ये देखा था कि E P A E P B आपसे बराबर है वो और E के बराबर है तो हम लिख सकते हैं E net बराबर E square root में root में E square plus E square plus 2E E cos theta ये लिख सकते हैं इसको हम फिर लिख सकते हैं E net बराबर ये कि देखिए E और E मिलके 2E square plus 2E square cos theta ये हो गया अब देखिए इसको हम लिखेंगे again कि E net बराबर आएगा अगर हम दोनों में से 2 अगर 2E square कॉमर ले ले तो ये बन जाएगा root 2 और ये बन जाएगा E जो root के अंदर बचेगा वो बचेगा 1 plus cos theta sorry यहाँ पे guys theta नहीं यहाँ 2 theta होगा ठीक है हाँ यहाँ 2 theta होगा अब देखिए जब हम इसको solve करेंगे तो यहाँ से हम कोशिस करेंगे कि 1 को हटा दे तो देखिए cos 2 theta का formula होता है 2 cos square theta देखिए यह 2 theta था तो theta होगा minus 1 करते हैं तो आएगा E net बराबर root 2 E फिर root में 1 plus 2 cos square theta minus 1 तो देखिए 1 से यह 1 चला जाएगा इसको हम लेक सकते हैं अब देखिए यह 2 है और इसको बाहर निकालेंगे तो root 2 बनेगा तो पहले से देखिए एक root 2 यह है और एक root 2 यह भी बाहर आएगा into root 2 और यह E है तो E रहेगा देखिए cos square जो theta इसके अंदर बचेगा उसका आएगा cos theta तो overall अगर इसकी बात की जाए तो इसको देखिए हम लिख सकते हैं यहाँ पे कि 2 E cos theta ठीक है यह हम लिख सकते हैं अब देखिए यहाँ पे यह देखिए कि जो E है वो दोनों का magnitude आपस में बराबर है तो हम इन में से कोई सबी ले सकते हैं आप यह तो E PA ले लिजिए यह तो E P B ले लिजिए दोनों का magnitude आपस में बराबर है तो आप इसी को उठा के वहाँ पूट कीजिए देखिए यहाँ पे जब यहाँ पे बचा था कि E net बराबर 2 E cos theta अब इसी के place पे हमें यह चीज़े पूट करने है E की value तो देखिए यहाँ जब पूट करेंगे तो हम लिखेंगे कि E net बराबर 2 अब देखिए E की value अभी हमने देखा था कि KQ by R square plus D square यह root का whole square था ठीक है? यह था यहाँ देखिए यह दिया है तो यह था अब हम इसको लिख सकते हैं कि E बराबर KQ by R square plus D square यह हम लिख सकते हैं अब यही value यहाँ पर उठा के put कीजिए तो देखिए आएगा E के place पे KQ by R square plus D square into cos theta अब देखिए cos theta की value हम put ले सकते हैं यहाँ से देखिए यहाँ से अगर मुझे cos theta की value निकालना पड़े तो cos theta बराबर होता है base upon hypotenuse तो base कितना है यहाँ पे D hypotenuse कितना है root में R square plus D square ठीक है base यह हो गया देखिए cos theta यहाँ से theta तो यह perpendicular base तो base upon hypotenuse तो यह लिख सकते हैं तो हम यहाँ पे लिखेंगे कि D upon root में R square plus D square यह हम लिखेंगे अब देखिए लिखेंगे E net बराबर 2 K Q D upon R square plus D square का 3 by 2 यह हो जाएगा तो अगर हम किसी dipole की कारण किसी point याई equatorial point पे अगर निकालते हैं electric field की value तो आएगा 2 K Q D upon R square plus D square के power 3 by 2 लेकिन अगर इसी को मैं dipole के form में लिखना चाहूं तो देखिए मैं इसको लिख सकता हूं 2 K Q D को लिखेंगे K Q into 2 D और देखिए इसकी जो value होती है वह होती है P के बराबर ठीक है अब यह value यहां उठा के put कर दीजिए तो E net बराबर आ जाएगा हमारा K P upon R square plus D square का 3 by 2 यह आएगा ठीक है तो हम यह जो निकाले हैं यह किसी equatorial point पे electric field की value है due to dipole ठीक है यह आजाएगा अब हम यहां पे एक case देख लेते हैं हम यह बोलेंगे कि if जो R है वो बहुत बड़ा हो जाए D से तो फिर क्या होगा तो हम लिखेंगे इसको E net बराबर K P upon अब आप यहां से क्या किजिए R को बाहर common ले लिजिए तो R को बाहर common लेंगे तो देखिए R Q बचेगा क्योंकि जब यह जाएगा तो 6 by 2 वह साथ में जाएगा तो 6 by 2 का मतलब 3 अंदर क्या बचे गया 1 plus D square by R square का 3 by 2 अब देखिए R की value D से बहुत बड़ा है तो फिर इसकी जो value आएगी वो approximate में बोल देंगे कि 0 के बराबर आएगी ठीक है अब जो बचा हुआ पार्ट है वो बचेगा K P by R Q ठीक है तो हम यह भी देखेंगे कि अगर R की value D से बहुत बड़ी है तो फिर E net की value आएगी K P by R Q ठीक है तो यह हमारा यहां पर दोनों पार्ट कंप्लीट होता है तीक है अब हम इसके बाद 3rd questions देखेंगे और 3rd questions भी काफी important है